बनाने जा रहे हैं सिंपल वेजिटेबल पुलाओ बनाने के लिए पुलाओ जिनको बॉइल कर लिया है चॉपड ओनियन, कुछ क्वांटिटी में धनिया पती, चॉपड गाजर, चॉपड शिमलामिच, कुछ क्वांटिटी में लॉंग और इलाइची, घी, जीरा और राई, कुछ क्वांटिटी में लॉढ़ा काली मिर्च पॉडर और गोभी चॉण यको क कटाई में घी गलब कहा हैं जीरा और राई, लॉंग अंड इलाईची, कुछ कोफड़ पता, दाल चीनी और चिलिफ्लेक्स, गरम घी में अब हम सारी वेजी टेवल में लाएंगे वन बाई वन सबसे पहले मिलाते हैं चॉप्ड ओनियन इसको सुनेरा होने तक प्राय करते हैं हमारा प्यास प्राय हो चुका है अब हम इसमे दूपी वेजी डालेंगे शिम्ला में चॉप्ड गाजर और गोवी सबको अच्छे से मिक्स करके पोर से 5 निट के लिए से हम कवर कर देंगे ताथि ये थोड़ी की सबसी गल जाएं फाइफ निट कंप्लीट होने के बाद हम चैक करते हैं हमारी वेजी टेबल पक गई है अब हम इसमें कुछ क्वांटिटी में स्वादनू सा नमक काली मिट्च पाउडर अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम इसमें मिलाते हैं पुलाव जो कि हमने बॉइल करके रख लिए थे ओपन बॉइल करने पे चावल का साइज अच्छा रहता है वेजी में हम इसको मिक्स करते हैं और सबको अच्छे से मिलाते हैं वेजी टेबल और पुलाव को कर अब बॉइक हम इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है मिक्स होने के बाद में हम ऑनली 2-3 मृट्स के लिए इसे कवर कर देते हैं ताकि ये अच्छे से स्टीन से पक जाए के लिए 2-3 मिट्स के लिए 2-3 मिट्स कम्प्लीट होने के बाद चैक करते हैं हमारे गर्मा गर्म स्वाधिस्ट पुलाव बनके तैयार है उपर से सजावट के लिए हम इस पर धनिया पत्ती लगाते हैं आप भी प्राय कीजिए अपनी फैमिलीज के साथ सिंपल रेजी टेबल कुलाव थैंक्यू सो मच्छ